चंद्रयान थ्री की सफलता के बाद इसरो ने 2 सितंबर को अपना पहला solar mission Aditya L1 भी लॉन्च कर दिया है। इस मिशन को श्रीहरिकोटा से शनिवार सुबह ग्यारह बज के पचास मिनट पर लॉन्च किया गया। इस मिशन की लॉन्चिंग से पहले इसरो प्रमुख एस सोमनाथ ने कहा था कि आदित्य एल वन के प्रक्षेपण की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। उन्होंने कहा कि हम अभी प्रक्षेपण की तैयारी कर रहे हैं, रॉकेट और उपग्रह तैयार हैं, हमने प्रक्षेपण के लिए रिहर्सल भी पूरी कर ली है। हालाँकि लोगों के जहन में ये सवाल भी आ रहा है कि सूर्य तो इतना गर्म है तो आदित्य एल वन इतनी गर्मी कैसे झेल पाएगा। बता दें कि ये सूर्य पर लैंड नहीं करेगा। आदित्य एल वन सूर्य से कई लाख किलोमीटर पहले तक ही जाएगा, लेकिन उस जगह पर असहनीय गर्मी भी होगी जहां कोई भी आम धातु आसानी से पिघल जाएगा। लेकिन आदित्य एल वन को एक विशेष मटेरियल से बनाया गया है जिस वजह से उसे कोई नुकसान नहीं होगा। आदित्य एल वन सूर्य पर जाने वाला इसरो का पहला मिशन है। इससे पहले नासा समेत कई अन्य स्पेस एजेंसियों ने अपना अंतरिक्ष यान मिशन के लिए सूर्य पर भेजा है, जिसमें से कई मिशन सफल भी हुए हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार सूर्य पर आदित्य एल वन को P S L V rocket से लॉन्च किया गया है, इसलिए आदित्य एल वन के लिए देश भर में विशेष पूजा की गई। इसके साथ ही लॉन्च की सफलता पर देश के सभी पार्टियों के नेताओं ने बधाइयां भी दी। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्वीट कर लिखा, हम अपने वैज्ञानिकों, अंतरिक्ष इंजीनियरों, शोधकर्ताओं और अपने कड़ी मेहनत करने वाले कर्मियों के ऋणी और आभारी हैं। आदित्य एल वन सौर अवलोकन मिशन को सफल प्रक्षेपण के लिए हम सबको मिलकर उनकी सफलता का जश्न मनाते हैं और अपनी कृतज्ञता के साथ उनका सम्मान करते हैं। इसके साथ ही कांग्रेस की तरफ से भी ट्वीट कर लिखा गया कि इसरो ने देश को गौरवान्वित होने के लिए अनेक मौके दिए हैं। चंद्रयान थ्री के बाद इसरो ने आदित्य एल वन को सफलतापूर्वक लॉन्च कर फिर से देश का नाम बढ़ाया है। देश के वैज्ञानिकों की इस अद्भुत उपलब्धि पर समस्त कांग्रेस परिवार को गर्व है। इसरो की पूरी टीम को शुभकामनाएं। जय हिंद।
अभी अभी
वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी आदित्य एल वन की सफल लॉन्च के लिए सभी को बधाइयां दी।
सभी को सबसे पहले तो मैं अभी अभी मिशन आदित्य लॉन्च हो चुका है, इसलिए सभी को हृदय से बधाई देना चाहता हूं।
बता दें कि आदित्य एल वन को भारत में ही डिजाइन किया गया है। इसमें मौजूद सेवन पेलोड्स में से छह भारत में ही बने हैं। यह सूरज के नज़दीक नहीं जाएगा, मगर लैग्रेंज पॉइंट पर ही रहेगा और सूरज पर रिसर्च करेगा। ये किसी धातु से बना है, इस बात की जानकारी इसरो की तरफ से अभी नहीं दी गई है। बता दें कि स्पेस एजेंसी मिशन से जुड़ी जानकारियां गुप्त रखी गई हैं। इसरो के इस मिशन पर हर देशवासी ही नहीं बल्कि अन्य देशों के लोगों की नज़र भी है। भारत ही चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश भी है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.